Hello everyone, welcome to Lochan Academy. Lochan Academy में आपका स्वागत है। मेरा नाम है अर्शिता अग्रवाल और हमारी करंट अफेयर्स एनालिसिस सीरीज में आज हम पढ़ेंगे amendments to the essential commodities act. तो क्या चेंजेस करे गए हैं essential commodities act में, यानी आवश्यक वस्तु अधिनियम में, वो हम डिस्कस करने वाले हैं। ये पर्टिकुलर टॉपिक इंपॉर्टेंट है, government policies and interventions for development in various sectors and issues arising out of their design and implementation. इस हेडिंग के अंदर आता है UPSC मेंस में। तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जाता है मेंस के लिए और प्रीलिम्स में भी UPSC डायरेक्टली क्वेश्चन इससे पूछ सकता है। अब ये जो चेंजेस किए जा रहे हैं ये इसलिए किए जा रहे हैं ताकि जो फार्मर्स के अंदर, कंज्यूमर्स के अंदर जो डर होता है उसको हटाया जाए और प्रॉपर जो एग्रीकल्चर में रेगुलेशन है वो अच्छे से आए। ठीक है, तो ये टॉपिक हम अच्छे से डिस्कस करेंगे। लेक्चर ध्यान से सुनना एंड तक, क्योंकि एंड में एक क्वेश्चन है जो इसी टॉपिक से रिलेटेड है। और एक हमारा डेली करंट अफेयर्स सब्सक्रिप्शन है जो आप खरीद सकते हैं, उसमें हिंदी में करंट अफेयर्स मिलेंगे जो डेली अपडेट होते हैं। अब इसमें जो करंट अफेयर्स बनाया जाता है उसमें हमारी एक पर्टिकुलर राय भी दी जाती है किसी भी टॉपिक से रिलेटेड, जो आपको मेंस में और एक अपना ओपिनियन डेवलप करने में बहुत ज़्यादा मदद करेगा। ये जो डेली करंट अफेयर्स है ये वैसे ₹500 का है, पर आपको अगर आप कोड अर्शिता यूज़ करोगे तो ये ₹400 का मिलेगा, यानी 100 रुपीज़ का ऑफ। ठीक है, तो ये पर्टिकुलर टॉपिक अभी कवर किया गया है the Hindu में कि the union cabinet has given nod for agricultural marketing reforms. तो यूनियन कैबिनेट ने हाँ कर दिया एग्रीकल्चरल मार्केटिंग रिफॉर्म्स में। तो उसके लिए सबसे पहले क्या किया है, अमेंडमेंट किया है essential commodities act में। अभी जो essential commodities act है ये 1959 में इनैक्ट हुआ था। तो ये क्या करता है कि रेगुलेट करता है जो प्रोडक्शन है, सप्लाई और डिस्ट्रीब्यूशन है of a whole host of commodities it declares essential. तो जो भी कमोडिटीज, जो भी यूनियन गवर्नमेंट कहती कि ये एसेंशियल है, तो उसको मैनेज करना, उसका प्रोडक्शन, उसका सप्लाई, डिस्ट्रीब्यूशन, वो इस एक्ट के अंदर आता है, essential commodities act के अंदर। तो अभी और हाल ही में यूनियन गवर्नमेंट ने क्या किया, जो मास्क वगैरह होते हैं उनको भी एसेंशियल कमोडिटीज में डाल दिया गया। और स्टेट होती है इसकी इम्प्लीमेंटिंग एजेंसीज। तो इसका क्या होता है, जो रेट होता है मैक्सिमम रिटेल प्राइस, वो भी इसके अंदर essential commodities act के अंदर ही डिसाइड कर लेती हैं। ठीक है, तो अब हम प्रॉपरली पढ़ते हैं इन डेप्थ की क्या है एक्चुअली में news. So the cabinet has approved historic amendment to the essential commodities act. तो कैबिनेट ने अप्रूव कर दिया कि हम अमेंड कर सकते हैं essential commodities act. तो प्रपोज्ड amendments में क्या क्या चीजें एक्सक्लूड कर दी गई, मतलब हटा दी गई है उस list के अंडर से, वो है सीरियल्स, पल्सेस जैसे जो आपके दाल वगैरह होते हैं, oil seeds, edible oils, onion and potatoes. तो इनको हटा दिया गया है essential commodities act में। यह अभी हाल ही में हुआ है और Union Cabinet ने इसे अप्रूव कर दिया है। अब इससे क्या होगा, इससे ये होगा जो फियर होता है प्राइवेट इन्वेस्टर्स का, तो प्राइवेट इन्वेस्टर का फियर होता है कि बहुत ज्यादा इंटरफेयर करेंगे वो बिजनेस ऑपरेशंस में, वो चला जाएगा। फिर जो फ्रीडम है प्रोड्यूस करने की, उसको रखने की, डिस्ट्रीब्यूट करने की, वो आसानी से जो लोग हैं उनके अंदर आ जाएगी। ठीक है, और प्राइवेट सेक्टर और फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट भी आएगा एग्रीकल्चर सेक्टर में। अब क्या होता है, अगर मान लो, जैसे मान एक एग्जाम्पल लेते हैं, मान लो आलू है, ठीक है, पोटैटो है, अब उसकी बहुत ज़्यादा खपत हो गई या बहुत ज़्यादा पैदावार हो गई, ठीक है, क्वांटिटी बहुत ज़्यादा हो गई, तो उसका प्राइस नीचे जाना लगेगा। ठीक है, वैसे ही अगर मान लो कोई प्रॉब्लम आ गई किसी भी चीज़ को प्रोड्यूस करने में, तो उसकी क्वांटिटी कम है मार्केट में, अगर क्वांटिटी कम है तो उसकी डिमांड बढ़ेगी, डिमांड बढ़ी तो प्राइस भी बढ़ेगी। अब क्योंकि वो एसेंशियल कमोडिटीज के अंडर है तो गवर्नमेंट क्या करेगी, उसका प्राइस रिस्ट्रिक्ट कर देगी। ठीक है, अब गवर्नमेंट ने उसका प्राइस रिस्ट्रिक्ट कर दिया तो जो फार्मर्स है उनको जितना मिलना चाहिए उतना उनको नहीं मिलेगा। और लोग भी क्या करेंगे, जैसे खरीद खरीद के वो उन्होंने रखना शुरू कर दिया, होर्डिंग करने लगेंगे, जो मतलब जो अमीर लोग हैं वो लोग, तो ऐसे में फार्मर्स को बहुत नुकसान होता है। तो इसी सबको मद्देनजर रखते हुए गवर्नमेंट ने क्या किया, इन चीज़ों को cereals, pulses, oil seeds, edible oils, onion and potatoes, उनको हटा दिया essential commodities act से। ठीक है, और ऐसा ही सेम केस हुआ था सितंबर 2019 में कि सेंटर ने इन्वोक किया essential commodities act provision to impose stock limit on onions. और ये तब हुआ जब बहुत ज्यादा बारिश हो गई और उसने quarter of the kharif crop हटा दिया और प्राइसेस बढ़ गए। तो गवर्नमेंट ने क्या किया कि स्टॉक लिमिट लगा दिया कि आप इतना ही रख सकते हो अनियन। तो ये हुआ था सितंबर 2019 में। ठीक है, अब ये benefits हमने पढ़े कि it removes fear of private investors, कि वो इंटरफेयर ना करे। It gives them freedom to produce, hold, move, distribute and supply. Basically खुद सब कुछ मैनेज कर सकते हैं। प्राइवेट सेक्टर और फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट आ जाएगा एग्रीकल्चर सेक्टर में, और इन्वेस्टमेंट और बढ़ेगा कोल्ड स्टोरेज में, मॉडर्नाइजेशन में, क्योंकि इंडिया में क्या होता है, जो वेस्टेज है due to less number of cold storages and modernization वो बहुत ज़्यादा है। तो हमें इस चीज़ में बहुत इन्वेस्टमेंट करना है और ये पर्टिकुलर स्टेप लेके गवर्नमेंट इन्वेस्टमेंट को भी आगे बढ़ा रही है। Now essential commodities act क्या है? 1955 में आया था to regulate production, supply and distribution of a whole host of commodities it declares essential in order to make them available to the consumers at fair price. तो वो commodities जो गवर्नमेंट कहती है कि वो essential है लोगों को और सही जो दाम है उस पर मिले, तो उनकी प्रोडक्शन, सप्लाई और डिस्ट्रीब्यूशन को रेगुलेट करने के लिए essential commodities act है। The list of items under the act include drugs, fertilizers, petroleum and petroleum products. जो जो इंसान के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो सब इस एक्ट के अंडर आती है, जैसे कोविड-19 के चलते मास्क हो गए, ठीक है। Now the centre can include new commodities as and when the need arises and take them off the list once the situation improves. तो जैसे अभी मास्क इंक्लूड किया और भगवान करे सिचुएशन सही हो जाए तो सेंटर उसको हटा भी सकती है list से। Now under the act the government can also fix the maximum retail price, जो MRP होती है, of any package product that it declares an essential commodities. जैसे जब फैला था, शुरू ही हुआ था कि कोविड-19 फैल रहा है, फेब मार्च की बात बता रही हूँ, तो उस टाइम पे क्या हुआ, जितने भी ये फार्मास्यूटिकल कंपनीज वाले थे या जितने भी ये केमिस्ट वगैरह थे, उन्होंने इंडिया में क्या किया कि बहुत महंगे, मतलब 500 रुपये तक का एक मास्क मिल रहा था, ठीक है, उन्होंने छुपाना शुरू कर दिया और कोई भी खरीदने आता था, कोई भी एकदम डिस्ट्रेस्ड में कंज्यूमर है, डिस्ट्रेस में, उसको कहते थे यार एक ही मास्क बचा है, सिर्फ इतने में ही मिलेगा। तो सरकार ने उसको भी essential commodities act में लगा दिया, के अंडर ले आए और उसकी प्राइस जो MRP है वो लिमिट कर दी, फिक्स कर दी, तो बढ़ा नहीं पाए वो लोग, ठीक है। अभी कैसे काम करता है ना, if the centre finds कि कोई कमोडिटी शॉर्ट है सप्लाई में और प्राइस उसकी बढ़ रही है, अगर सप्लाई में शॉर्ट होएगी तो ऑब्वियसली डिमांड बढ़ेगी तो प्राइस भी बढ़ा देंगे वो लोग। It can notify stock holding limits कि कितना स्टॉक रख सकते हो कुछ समय के लिए। Now the states act on this notification to specify limits and take steps to ensure that these are adhered to, क्योंकि स्टेट इंप्लीमेंटिंग एजेंसीज है तो स्टेट ध्यान देती है कि ये कैसे आगे काम इस पे किया जाएगा। Now कोई भी अगर डील कर रहा है या ट्रेड कर रहा है उस पर्टिकुलर कमोडिटी में, अब वो कोई भी हो सकता है, होलसेलर, रिटेलर, इंपोर्टर, कोई भी हो सकता है, वो स्टॉक पाइल नहीं कर सकता। अगर गवर्नमेंट ने बोल दिया इतनी ही क्वांटिटी आप रख सकते हो तो वो इससे ज़्यादा नहीं रख सकते। The state can however choose not to impose any restrictions, but But once it does, traders have to immediately sell into the market any stock held beyond the mandated quantity. जो क्वांटिटी बोली है सेंटर ने, अगर उससे ज़्यादा रखा है तो वो गलत होगा, और जो भी बचा है एक्स्ट्रा है वो आपको निकालना है, वो आपको मार्केट में ले जाना है। ठीक है, तो ये गवर्नमेंट बेसिकली करती है जो कंज्यूमर्स है उनको फेयर प्राइस मिले। ठीक है, नाउ अब इसका Significance क्या है, ये जो चीज स्टेप लिया उसका। नाउ जो essential commodities act है, it gives consumers protection against irrational spikes in prices of essential commodities. तो अगर प्राइस बढ़ गया एसेंशियल कमोडिटीज का बहुत ज़्यादा, तो कंज्यूमर्स को दिक्कत हो जाएगी, तो उससे बचाने के लिए ये किया जाता है। जैसे जनवरी तक, इस साल 2020 की जनवरी तक अनियन के प्राइसेस बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएट कर रहे थे, मतलब 200-250 तक चले गए थे, तो नॉर्मल आदमी वो नहीं खरीद पा रहा था। तो ये सब कंट्रोल करने के लिए गवर्नमेंट ने ये स्टेप लिया था। Now government has invoked the act umpteen times to ensure adequate supplies. कई बार गवर्नमेंट ये एक्ट लागू कर चुकी है। जो होर्डर्स होते हैं, ब्लैक मार्केटर्स होते हैं, ठीक है, उन पे एक पाबंदी लगाती है कि ये नहीं कि उन्होंने रख लिया और जब मार्केट में लग रहा है उनको ज़रूरत है, कमी हो गई, तो वो महंगे में बेच रहे हैं। तो स्टेट एजेंसीज रेट कंडक्ट करा देती है कि सब ध्यान एकदम लाइन में रहे, कोई कुछ गलत ना करे अगेंस्ट the consumers. तो देखा जाए ये कह सकते हैं जो essential commodities act है, अगर वो नहीं होता तो जो कॉमन मैन है वो ट्रेडर्स के और शॉपकीपर्स के मर्सी पे होते कि अगर उनका मन किया उन्होंने महंगा बेचा, मन किया तो उन्होंने सस्ता बेचा। It empowers the government to control prices directly too. तो गवर्नमेंट डायरेक्टली प्राइस कंट्रोल कर सकती है इस एक्ट के थ्रू। Now अब हम क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। So consider the following statements about essential commodities act. तो स्टेटमेंट्स हैं ये essential commodities act के बारे में। Now the government has put mask and hand sanitizers under Essential Commodities Act. तो गवर्नमेंट ने मास्क और hand sanitizer Essential Commodities Act के अंदर डाल दिया है। And states are the implementing agencies. States implement करती है इस एक्ट को। तो which of the above is or are correct? Your options are A 1 only, B 2 only, C both 1 and 2 और D neither 1 और nor 2. तो ये डायरेक्टली यहाँ पे इस लेक्चर में नहीं दिया गया, पर अगर आप न्यूज़ फॉलो कर रहे हो और ये टॉपिक अपने आप में ही बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है तो आप इसका आंसर आसानी से दे पाओगे। और अगर नहीं किया है तो थोड़ा सा रिसर्च करके पढ़ लीजिए, क्योंकि ये आपके पेपर के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब इस क्वेश्चन का आंसर आप नीचे कमेंट सेक्शन में दीजिए। ठीक है, अगर आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक बटन दबाना ना भूले और सब्सक्राइब करना ना भूले Sansar Lochan को, और बेल आइकन भी दबाए ताकि जब भी हम कोई लेक्चर अपडेट करें तो आपको नोटिफिकेशन आ जाए। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले लेक्चर में। धन्यवाद।